शामिल होने वाले प्रधार मंत्री नर्यद मोदी पहले प्रधार मंत्री हैं सेवे रगुनात की यात्रा देखेंगे और जो हैं सुरेश कश्यप जो हिमाचल प्रदेश के बीज़पी प्रभारी हैं बीज़पी के अथ्यक्ष हैं वो भी साथ में मौझूद हैं यहां के जो राज्यपाल हैं वो भी उनके साथ इस पूरे जो पूरा का पूरा पर्व है उसका नजारा देखी हैं क्या नजारा है नंदिनी प्रधान मंत्री प्रधान सेवक अपने लोगों के अपनी जनता के बीच मौझूद एक कारेकरता के रूप में उन्होंने एक लंबा वक्त बिताया है हिमाचल प्रदेश में और उसका जिक्र भी उन्होंने किया हूं तो एक कनेक्ट है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी का हिमाचल वासियों के साथ बिलकुल सही कहा और कल जब हम भगवान रगुनात के प्रथम सेवक महिश्र सिंग जी से बात कर रहे थे तो उनका भी उन्होंने जिक्र किया जब प्रधान मंत्री यहां के प्रभारी हो हमाचल के लोगों के बीच में आना और लोगों को यह कहना कि हमें अपनी परभार से जोड़े रहना है कहिना कहीं यह संदेश भी प्रधान मंत्री लोगों को दे रहे हैं हमने तेका पिछले दो दिनों से हम देख रहे हैं कि डेवी देवता यहां पर पहुंच रहे है और सारे युवा इस पूरे प्रोसेस में भाग ले रहे हैं पूरे जो प्रोसेशन चलता है वारम परिक टोपी पहला कर जराम ठाकर मुख्यमत्री हिमाचर प्रदेश ने प्रदान मंत्री का अभिवादन किया और आप बात कर रही थी युवाओं की यंग इंडिया है ये इंडि कि तमाम होटल्स बुक हो चुके हैं तो दान मंत्री की जैसे उनको आने के खबर मिली रूम सी नहीं मिल रहे हैं यापर बिलकुल बिलकुल वैसे तो जब भी दशेरा होता है तो लाखों की संख्या में यहाँ परियर तक आते हैं क्यूंकि इस तरह का नजारा शायद ही कहीं देखने को मिलता हो कहीं नहीं देखने को मिलता है इतने सारे 300 से अधिक देवताओं का एक शहर में पहुंचना भगव राम परिवार की साथ में सीथा, सीथा माता, लखन और वक्त हनुमान भी साथ में हैं, एक फोटो फ्रेम उनको भेट किया गया, और आप बात कर रही थी यंग इंडिया की प्रधान मंत्री हमेशा अपना वादा निभाते हैं, और आज तो रिकॉर्ड बनाया है नंधिनी प् पहले प्रधान मंत्री है, जो कुलू का दशेरा देखने के लिए यहाँ पर आए हैं बिल्कुल, पहली बार है, इससे पहले हम बात करें थे, तो हमें बताया गया कि इससे पहले लाल किशन अडवानी यहाँ पर आए थे, लेकिन उस समय वे ग्रह मंत्री थे यह पहली बार है कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ पर पहुंचे हैं, इससे पहले देखें कितनी खुबसूरत शौल भी उन्हें दी गई है, कुलू शौल जिस पर कुलू पट्टी का काम है, बहुत खुबसूरत शौल उन्होंने ओड़ी हुई है और ऐसा लगता है कि हिमाचल के बीच हिमाचल का जो कोई नेता है, हिमाचल का बेटा, हिमाचल की आनबान और शान, हिमाचल की यह टोपी, हिमाचल की पहचान जो प्रधान मंत्री को भेट की गई और प्रधान मंत्री ने पहनी भी हुई है और बिलासपूर से ही प्रधान मंत्री उस्टूपी को पहने हुए है और यह बताते हुए कि मैं आपके बीच आ गया हूँ, मैं आपका बेटा हूँ और यह देखिए अंतराशी कुलू दशेरा पर प्रधान मंत्री का हाद दिक, हार दिक अभिनन्दन करते हुए मुख्य मंत्री जराम ठाकूर और यहां की जनता जो प्रधम सेवक है इस वर ब्रभुनाजी के वो बता रहे थे कि ना कि वह लोग खुश है बलकि देवता भी खुश है और जिस तरह से देवता जूम रहे हैं लगता है कि सच में प्रसंद है देवता जब प्रसंद होते हैं तो आशिरवाद भी देते हैं और आज प्रधान मंत्री का ये कहना कि मुझे भरपूर आशिरवाद बिला है जनता का और साथ में हम देख सकते हैं सूचना एवं प्रसंद मंत्री जिन पर खेल का भी प्रभार है अनुराक सिंग ठाकूर यहां के यूवानेता है वो भी मंच पर आसीन है यूद स्पोर्ट्स अफेर्स का जो पॉटफोलिया है वो भी उनके कांधू पर है और देख सकते हैं आप कितने सैटिसफाइड वो नजर आ रहे हैं उनका प्रदेश प्रधान सेवक की मौजूदगी और लोगों का हुजूम दो साल बाद ये नजरा देखने को मिला है और अद्बुद नजरा है ये बिलकुल अद्बुद नजरा है और ये संभा वो सका है कि जिस तहां से भारत ने अपना वैक्सिनेशन का कारे पूरा किया आज जो है आपको देखा जाए तो कोई भी मास् कहीं न कहीं ऐसा लगता है कि इतनी बड़ी जो वो थी बिमारी थी उसे हमने मात दे दी ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी का विजन था जिससे के वजह से ये संभाव हो पाया और इतनी बड़ी जनसंख्या के बावजूद हम अपने वैक्सिनेशन कारे को पूरा कर पा लेकिन आज लोग करीब से अपने प्रधानमंत्री को देख रहे हैं करीब से वो तमाम खशनों को कैद कर लेना चाहते हैं अपने मोबाइल में जो उनके फेस्बोक और इंस्टेग्राम पे नजर आएगी और ये एक वाइरल वीडियो होने वाला है क्योंकि प्रधानमंत्र कि पूजा अर्षना शुरू होने जा रही है हम चाहेंगे कि लोग उसका अनंद ले राजा महिश्वर सिंग इनको राजा क्योंकि शेत्र के थे इसलिए अभी भी राजा महिश्वर सिंग कहा जाता है पहुंच चुके हैं प्रतम सेवक हैं धगवान रगुनात के और वो य यह बताते हुए मुझे बहुत खुशी महसूस हो रही है कि यह लोगों की आस्था है लोगों का विश्वास है कि वो खरीब धाई सो किलोमीटर तक का सफर तै करते हैं इन पहडों से चट्टानों से और तमाम मुश्किल रास्तों को पार करते हुए अपने कांधों पे पा भीड को कंट्रोल करने के लिए एक अनूठा इंतिजाम है हिमाचल के पास इनका अपना ट्राफिक इंस्पेक्टर उसके बारे में आप क्या कहेंगी बिलकुल दुम्बलनाग वो देवता हैं जो पूरा का पूरा ट्राफिक मानेज करते हैं कहते हैं कि अगर वो किसी से नाराज हो जाए तो उसकी क्यार नहीं होती तो अभी वोई पहुँचे नहीं है, ट्राफिक बिलकू कंट्रोल में है, लोग पूरा का पूरा आनंद ले रहे हैं, जो पूरा देव समाज यहां पर इकठा हुआ है, जो देवताओं को मानने वाले लोग हैं, वो वहां इकठा हुए हैं, भगवान रगुनाथ की पूजा जो पूजा अर्चना है, वो शुरू होने जा रही है, अभी वो नजारा हमें देखने को नहीं मिला, लेकिन जल्द ही अगर वो आए, और उन्हें ऐसा लगा कि लोग जो हैं, अनुशासन का पालन नहीं कर रहे हैं, तो जरूर उनको समझाया जाएगा, उनको बताया जाए हैं, कि हमें दुमलनाक को नाराज नहीं करना है, और हमें बकायदा अनुशासन के साथ इस पूरे मामले को इंजॉय करना पड़ेगा, बिल्कुल आप देख सकते हैं, भगवान रगुनाथ जो हैं, उनका रत खोल दिया गया है, अब हम देख सकते हैं उन्हें, ये नजारा देखने को अभी हम चाहेंगे कि कैमरा में दिखाएं उनका वो नजारा जहां भगवान रगुनाथ अब नजर आ रहे हैं, पूरा श्रिंगार किया गया है, और नंदनी काफी भारी रत है वो, जिसमें भगवान रगुनाथ को विराजा जाता है, और देखें, तमाम देव रहता है, यह रत्सों के साथ इस रत को खीचा जाएगा, लेकिन उससे पहले भी, उससे पहले, इससे पहले कि वो रत खीचा जाए, एक खास पर्मिशन लेने पड़ती है, वो क्या है? यहाँ पर जब एक पर्मिशन मिलती है, इसके पीछे अगर आप पहाड़ी पर देखें, तो एक मंदिर है, वहाँ से एक टॉर्च जलाई जाएगी, जिससे यह कहा होगा कि अब आप जो है इस रत को खीच सकते हैं, जब वो होगा, उसी के बाद रत को आगे बढ़ाया जा उसे पहले अभी पूजा अर्चना होगी, जो महिश्यो सिंग जी है, वो पूजा अर्चना के लिए बिलकुल तयार है, अपने पारंपर एक वेश भूशा में, और कहीना कही यह पूरा का पूरा जोश्रे है, वो महिश्यो सिंग जी को जाता है, जिस तरहां से उन्होंने परंपरा को आगे बढ़ाया है, आज भी उनका परिवार इस पूरे की पूरे रगुनाथ जी की जो पूजा अर्चना में समर्पित है, हलाकि मेले बाद में जो है वो सरकारों द्वारा ले लिए गए और कहीना कहीं परंपरा उसके साथ जुड़ी हुई श्रधा उसे दू पूर होती गई, लेकिन ये पूरा का पूरा आप देख सकते हैं कि रत हमें नजर आ रहा है और भगवान रगुनाथ के हम दर्शन कर सकते हैं और प्रधान मंतरी काफी खुश नजर आ रहा है, लेकिन इनके चहर पे कभी थखान देखने को नहीं मिलती और ना सिर्फ थखान देखने को नहीं मिलती बलकि वो काफी लगते हैं कि he is a man on a mission और आज वो काफी खुश नजर आ रहे हैं दशेरा है अच्छाई की बुराई पर जीत का तियोहार है अंधेरे का आजपतन होगा और उजाले का उजाले का उदे होगा और ये जो पर्व है ये भारत के अंदर हमारे देश के अने से बनाये जाता है माफ कीजे और उसमें रावन मेगनात और कुम करण के पुतले जलाए जाते हैं लेकिन जो कुलू का दशारा है वो बिलकुल अलग है यहां पर ऐसा पुतला देहन नहीं होता बिलकुल कोई पुतला देहन नहीं होगा सिरफ जो है आपको प्यार ही प्यार नज़र आएगा प्रेम जिसे जो मूल आधार है भारती है संस्कृति का शद्धा वो नज़र आएगी परंपरा वो नज़र आएगी और कही ना कहीं डेव मिलन यहां पर नज़र आएगा इस तहां का कुछ भी नहीं होगा एक सिंबॉलिक कहा जाए तो यह दाशेहरे की सीधी तस्वीरे देख रहे हैं कुलू दाशेहरे का रावन निगनाद और कुमकरन और उनका देहन किया जाएगा देखे एक संदेश हिमाचल पूरे देश को भी देता है कि हमारा हमारा पास जो खुद्रती खजाना है उसको किस तरह सहेज का रखना है और प्रदूशन नहीं फैलाना है ना पटाखे आप जलाते हैं आप पुदले जलाते हैं तो काफी प्रदूशन होता है बिल्कुल देखा जाए तो आज का अगर हम पुरा का पुरा देखें विशाल तो देखने में आया कि आधुनिक्ता और परंपरा एक ही दिन में दो बाते होना एम्स का उद्गार्टन होना और प्रधानमंती नरेंद्र मोदी का जो है दशेरे के उत्सव में फाग लेना ये दोनों बहुत ही अलग-अलग चीजें हैं लेकिन उनका समावेश हुआ है और ये बताता है कि भारत अपनी परंपरा को बचाए हुए है वो उसके साथ आगे बढ़ रहा है और जल्दी ही हम विक्सित देशों में शुमार होंगे जिस तरहां से हम आगे बढ़ रहे हैं शांस है लहराता हबारातिरंगा इस बात का प्रतीक कि भारत अमरितकाल में प्रवेश कर चुका है 25 साल हमारे लिए जैसे प्रधान मंत्री ने कहा कि बहुत इंपोर्टेंट होने वाले हैं और यह 25 साल यह डिसाइड कर देंगे कि हमें विश्व गुरू बनने में वो 25 साल कितना एहम रोल अदा करें और देखिए आप छोटा बच्चा अपने पापा के कंधों पर चड़के प्रधान मंत्री को देखने के लिए उत्सुक है और किस तरह से किसी ना किसी एंगल से भीड को चीरते हुए लोगों की निगाएं टिकी है प्रधान मंत्री की ओर क्योंकि यह जो आपका दशेरा है कुलू का दशेरा ये तो अपने आपे एतिहासिक है ही यांकि संस्कृती का हिस्सा है वो लेकिन प्रधान मंत्री का आना अपने आप में एक रिकॉर्ड है पहले प्रधान मंत्री है भारत के जो कुलू का दशेरा देखने के लिए आये हैं लोगों के बीच में मौजूद ह और चारों तरफ एक खुशी की लहर है, एक खुशी इस बात की है कि आज हिमाचल को इतनी सारी सौगाते मिली है, एम्स मिला है, उसके साथ मेडिकल कॉलेज मिला है, जिसमें 100 डॉक्टर्स तयार होंगे, नर्सिंग स्टाफ तयार होगा, एंजिनेरिंग के स्टूडेंट्स सायार होंगे, और आपके फोर लेनिंग होगा, और इसके अलावा मेडिकल डिफाइस पार्क भी उसका नालागड में हो, उसका शिलानी आसकिया प्रधान मंतरी ने, तो जब आप सिहत मंद होंगे, जब आपके तरफ आपके पास इंफ्रस्ट्रक्टर होगा, तभी आप ख जो बात है, एमस का उद्खाटिन करके प्रधान मंतरी नरेंजर मोडी ने बताया है कि हम आगे बढ़ रहे हैं, देश आगे बढ़ रहा है, और अभी तक जिस तरहां से 2014 के बाद देश ने लगातार प्रगती की 5G, हमारा अपना मेकेन इंडिया का 5G प्रधेश में आना, ये एक उधारन है कि देश जो है वो आत्म निर्भर हो रहा है और आगे बढ़ रहा है, देखिए रत दिखाया जा रहा है भगवान रगुनात का जो आगे बढ़ने के लिए तयार है, जैसे ही संकेत होगा, ये रत यात्रा आगे बढ़ेगी, और लोग कितनी बड़ी संक् देखिए रहा है, भगवान रगुनात के पास देवता मिलने के लिए पहुंच रहे हैं, बहुत खुबसूरत नजारा, और प्रधान मंत्री रहें रहे हैं, इसको पुरे को पुरे चायद वे जो हैं लोगों से मिलने के लिए आ रहे हैं, लोग भी देखिए उस ओर आगे पढ़ रहे हैं, देखिए यह आकर्शन है प्रधान मंत्री का, जो बदस्तूर जारी है, एक खिचाव महसूस करते हैं, मानलो कोई चुम्ब की आकर्शन हो, लोग जैसे उनको देखते हैं, उनकी तरफ खिचे चले जाते हैं, और यही एक स्टार्डम जो है प्रधान मंत्र आगे बढ़ते हुए लोगों को जो है वो बातन करते हैं, दुम्बल नाग जो देवता की हम बात करें थे, अभी जो हमने देखा वो दुम्बल नाग जो देवता थे, वो ट्राफिक कंट्रोल करेंगे, यह देखिए आगे बढ़ रहे हैं लोगों को अनुशासन का पाट पढ़ाते हुए, उनको अनुशासित करने के लिए आगे बढ़ते हुए, दुम्बल नाग आपने देखा देवता जुम्बते हुए, और कहते हैं का अगर उनको देखिए प्रधान मंत्री, लोगों का अभिवादन करते हुए, देवताओं के काफी नजदीक आ चुके हैं मॉबाइल नज़र आ रहे हैं, किसी तरहा प्रधान मंत्री की तस्वीर उनके मॉबाइल में खैद हो जाए, और ये नज़रा अद्भुत, अद्भुत नज़रा, संस्कृती, धर्म, इतिहास और राजनीती का मिलन, राजनीती, एक ऐसा राजनीता जो लोगों के बीच से ह लोगों के लिए हैं और लोगों के लिए हमेशा मुस्तैद रहता है बिलकुल बहुत ही खुबसूरत नजार देखने को मिल रहा है, प्रधान मंत्री, नैंद्र मोदी, लोगों के बीच हैं, भगवान रगुनाथ का अशीरवाद लेने के लिए विरत्ती और आगे बढ़े हैं, भगवान का अशीरवाद लेंगे पहली बार ऐसा हो रहा है कि इतने बड़े कट्के नेता, जो हैं सच में प्रधान सेवक लोगों के बीच हैं, इसी लिए यही जुड़ाव है लोगों का प्रधान मंत्री से और नंदरी देखिए कि कैमरामेन को भी मुश्किल हो रही है, प्रधान मंत्री चारों तरफ से अपने लोगों से गिरे हुए हैं और लोगों ने मानलो ऐसा लग रहा है कि बस उनको बिलकुल आतूर है किसी तेरे उनकी नस्दीक जाने के लिए, उनको चूने के लिए, उन मैदान में उतर गए हैं, आशीरवाद ले रहे हैं, शायद ही पूरा सेक्योरिटी प्रोटोकॉल से अलग होकर, उन्होंने कहा मैं आम आदमी हूँ, आपका प्रधान सेवक हूँ और आपके बीच हूँ, और भगवान से बड़ा कोई नहीं हूँ और भगवान का आशीरवाद लेते हूँ, आशीरवाद उनको जनता का भी मिला, दो हजार चौदा से उनको जनता का भरपूर प्यार मिल रहा है, और आप देखे के ता खूबसूरत नजारा, कलरफूर एट्मस्फियर हीर इन दशेरा मैदान, विच इस एडजिसेंट और प्रीमिनेटर निजाए के ता घुछिए आप देखे के लिए मुण आप जाता के लिए प्रादान मात्री इस नरहां से भी मैं आजाए, एक बहुत बडा संदेश लोगों को देते हूए कि वेगवान है, मैं प्रधान से वख भखू हूँ, एक बहुत बड़ा संदेश संदेश जा रहा है लोगों में कि भगवान का अशीरवात होना बहुत जरूरी है लोग अपने जो है वो धार्मिक जो आस्थाएं हैं उनको कायम रखे परमपराओं को निभाते हुए और देखे जाएं तो वो जो बात हम करें थे दुम्बल नाग देवता की वो कहीं अभी लोगों को कहीं नहीं अनुशास्त रख रहा है प्रधान मंत्री के पास नहीं आने दे रहा है बिल्कु ठीक है और यह बहुत जरूरी भी है कि लोग जो है वो अनुशासन की सीमा में रहे और अगर आप अनुशासित रहेंगे तब ही आप हर पल का मजा भी ले पाएंगे और उनका आशीरवाद ले रहे हैं और कितना खुबसुरत नाजारा देखने को हमें मिल रहा है बिल्कुल डेव ऐसा लगता है देवी देवता सब और से प्रधान मंतरी को आशीरवाद दे रहे हैं कि आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं जिस तहां से आप देश को आगे सन है देवताओं और मनुश्यों का समागम यहां के रत मैदान में देखने को मिल रहा है और मैं आपसे जाना चाहूंगा कि अंतराश्टिय यह जो मेला है हर साल भरता है लेकिन क्या इतनी भीड कभी देखने को मिली है या यह प्रधान मंतरी का जादू है जो सर चड़के बोल रहा है वैसे तो भीड होती है लेकिन इस तरहां की भीड के लोग जो है प्रधान मंतरी के दिदार के लिए खड़े हों ऐसी भीड शाहिद ही कभी नजर आती हो हाला कि आपको आपने जैसे बताया के 300 से जादा 365 देवता यहां पर आते हैं कुछ देवता अगर नहीं आते हैं तो उन्हें कहीं न कहीं अनुमती लेनी पड़ती है भगवान रगुनात की कि यह समस्या है मैं नहीं आ सकता हूं और अगर बिना अनुमती के कोई नहीं आता है तो उसका पूरा दर्बार भी लगता है अदालत लगती है और दंड भी मिलता है आप कहना चारी है कि पकायदा लीव सैंक्शन करानी पड़ती है पारंपरिक वाद्य यंत्रों के साथ पालकियों पर विराजे अलग अलग देवता लोगों की भीड में से निकलते हुए और प्रधान मंत्री एक बार फिर लोगों का अभिवादन करते हुए आशीरवाद लेकर बिलकुल और पारंपरिक देखे आप चुन्नी बांधी हुई है भगवान रगुनात का प्रसाद लेकर वे वापिस लोटे हैं लोगों का अभिवादन कर रहे हैं और भगवान रगुनात ने उन्हें आशीरवाद दिया है कि आप जो है हमारे यहां आए तो आपका बहुत-बहुत स्वागत है और बहुत-बहुत आशीरवाद है आपको यह तुरहियां बज़ते हुए खोशी का महौल और देखे दोना हाथ उठा कर प्रधान मंतरी लोगों का अभिवादन करते हुए और लोग बराबर जवाब दे रहे हैं हाथ हिलाते हुए इतना एक्साइटमेंट है एक दूसरे से कश्मकश है अरे मुझे फोटो लेने दो अरे मेरे फ्रे में मताओ प्रधान मतरी मेरी की नजरे मेरी तिरफ मिल जाए मुझसे और मैं किसी तरह उनक्षणों को कहत्करूँ देखिए सब लोगों ने हाथ उठाया हुआ है ये प्यार है ये विश्वास है लोगों का बच रोजे हैं विए प्रधानमंत्री के स्वागत में उन्हें कहिना कहिंए बताते हुए कि आपका स्वागत आपका दिव में भी स्वागत है आपका देवताओं की बीच में स्वागत है बिल्कुल ऐसा लगता है कि पुद्धान मंत्री को दिव्य शक्ती मिली हुई है ना कभी ठकते हैं ना कभी रुकते हैं ना कभी कोई चीज उनको परेशान करती है अपने मिशन पर एक महायोगी की तरह वो चलते रहते हैं एक पड़ाओं पार करने के बाद वो दूसरे पड़ाओं की और चल पड़ते हैं और तभी वो ये कहते हैं और कह सकते हैं विश्वास के साथ कि 25 साल अमरितकाल के ये तैकर देंगे कि भारत विश्वरू बनेगा जब खुद इतनी महनत करते हैं खुद इता परिश्रम करते हैं पूरी इमानदारी के साथ तभी लोगों का विश्वास उनके प्रती खायम रहता है साल दर साल प्रधान मंत्री के प्रती उनका विश्वास उनका प्रेम बना हुआ है और प्रधान मंत्री विवादन करते हुए लोगों का सब तरफ जा रहे हैं आप देख रहे है और दूसरी बार दूसी तरफ गए, वो नहीं चाहते हैं कि कोई भी व्यक्ति उनके दिदार से बचा रहे, वो नहीं चाहते हैं कि कोई नजारा वो देखने से बच जाएं, सब भगवान, सब जो दीवी देवता आयाई हुए हैं, उनका अभिवानन करते हुए, उनसे आशीर परिदेश चाहते हैं, आप का बेता हुए, हमाचल का बेता हुए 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 हुएDष्ựcण हमाचल का बेता हुए. and accepting the greetings of the people who have come from all walks of life. जो है वो कुलू आये थे और लोगों के बीच में आये थे भगवान रगुनाथ से उन्होंने आशीरवाद लिया था लोगों का अभिवादन किया था और यह पूरा का पूरा देवी देवताओं का जो मिलन हो रहा है उसको देखा कितना बड़ा समय वो यहां पर बिता रहे ह आप देखिए कितनी बार वो लोगों का अभिवादन करें कभी उनका मन नहीं भरा है इस नजारे को देखते हुए मैं तो यह कहूँगा कि लोगों का मन नहीं भरा और वो चाहेंगे कि प्रधान मंत्री जाधा से जाधा वक्त उनके बीच में बिताए क्योंकि वो हमेशा यह चाहेंगे कि जिस प्रधान मंत्री देखिए कितनी समय तक खड़े हैं लोगों का अभीवादन कर रहे हैं, देवी देवताओं से आशीरवाद भी ले रहे हैं। लोग कितने खुश हैं कितना रौनक है लोगों के चहरे में वोक्षन वे अपने मोबाइल में क्याद करना चाहते हैं हसते हैं मुस्कुराते प्रधान मंत्री का भुवादन करें प्रधान मंत्री देखिए कितनी देर तक भगवान रगुनात की यात्रा जो है उसका नजारा ले रहे हैं और क्योंकि यहां पर 300 से जादा देवी देवता आये हैं कि तो उनका कही न कहीं आशीरवाद भी मांग रहे हैं कि मैं जो है प्रधान सेवक आपकी आशीरवाद के बगार कुछ नहीं कर सकता आप मुझे आशीरवाद दीजिए इसी तरहां से मैं भारत को विक यह बहुत कन्विक्षन चाहिए कि किस तरह से आप अपने देशवासियों को कन्विंस कर से हैं और उसके लिए पूरी सिंसियारिटी होनी चाहिए देखिए सब और अगर हम देखें जिस तहां से हमारे कैमरा में दिखा भी रहे हैं चारों और देवी देवता खड़े पुरा का पूरा देव समाज यहां पर खड़ा हुआ है भगवान रगुणात की यात्रा है वो शुरू होने वाली है रत खींचा जाएगा प्रधान मंत्री इंतजार कर रहे हैं कि ये रगुनात जो की जो रत यात्रा है वो शुरू हो लेकिन जब जो संकेत आएगा तब ही रत यात्रा जो है वो आगे बढ़ेगी परमपरागत रूप में आगे बढ़ेगी प्रधान मंतरी देखे उठकर खड़े हो गए हैं भगवान रगुनात के आदर में खड़े हो और पूरा का पूरा लोग जो हैं वो देख रहे हैं कि प्रधान मंतरी किस तरह से भगवान रगुनात को देखने के लिए उनके जो रत यात्रा है उसकी एक जहलक पाने के लिए अपनी जगह से उठकर स्टेज पर आ गए हैं और देखना चाहते हैं कि किस तरह से ये शुरू हो इस बीच पूजा अर्शना जारी है प्रधान मंत्री पहले ही जैसे हमने बताया कि वे भगवान रगुनात का आशीरवाद लेकर आए हैं प्रधान मंत्री कुलू दशारे को बहुत पुराने से जानते हैं बहुत समय से वे इसको देखते आए जब वे हेमाचल प् प्रधान मंत्री कुलू दशारे को देखने के लिए आया और इतने समय तक वे लोगों के बीच में हैं देवी देवताओं के बीच में हैं और रगुनात जी की जो यात्रा है वो देखना चाहते हैं वो चाहते हैं कि वे नजारा ले जब यात्रा होगी उसको देखेंगे औ और उसके बाद वे वापिस शायद लॉट जाएंगे। देखे अभिवादन करते हुए प्रधान मंत्री और इंतजार करते हुए लोग भी रगुनात के साथ साथ प्रधान मंत्री की ओर देखते हुए। हम अगर बीच में देखें तो देवी देवता जो है अपना आशीरवाद कहीना कहीं खुशी से जुम रहे हैं भगवान रगुनात से उनका मिलन है तो बहुत ही खुबसूरत नजारा हम देख सकते हैं परंपरागत विश्भुशा में काफी सारे लोग इस पूरे कुलुक शे हास है सोलवी शतापदी में जो अंतराश्रिय खुलु दशैरा है वो शुरू हुआ और तब से यह परंपरा चलिया रहे हैं देखें बहुत ली खुबसूरत नजारा है यह बिल्कु ठीक कहा आपने 1605 से यह बहुत सब शुरू हुआ प्रदानमंत्री दुनों हाथ का अभिवादन करते हुए और एक अद्बुत नजारा है चारों तरफ पारंपर इग्लेश भूर्शा देवी देवताओं का आशिरवाद प्रदानमंत्री लेते हुए साथ ही जनता का भी आशिरवाद लेते हुए और लोगों का एक्साइटमेंट देखते ही बनता है कितन प्रान जगत यह जो पुरा का पुरा शुरू हुआ था राजा जगत सिंग ने शुरू किया था और तब से यह परंपरा चुदी देखते हुए क्रभादो पुर्दाट धे बनता है? क्रप्ली स्टी स्टी था प्रह्ट रुरू हुए क्रु donorsk新त्री लाद मेरे कि यह प liftoff sushi से ग厉ते हुए प्राइब का लुझ माषएपर। उञे एक लावाआ और के लावागए। झालो क आजए लोगजा सेह वावाज। ल्री कावज highlighted. झाले लाग पाहे लागे लागे हैं यूना संट कर दोल्द में लागे लागे हैं चल्द का लागे हैं उब फटेश लोगेश भेंगर से की से लोगेश का यजा के लोगेश यह का यह आई भागेशश ऑेश नखाग अ क्वेश लोगेश यह वा चारी कर दो वह का अ यह को शैश्चा शार दर्शनों के इस भव्या रथ यात्रा के और उसी के साथ साथ हमारे देश के मान्य परधान मंतरी मौहादे जी के उपस्थिती भी एतिहासिक है आप दर्शन करें कहते हैं कि जो इस रथ यात्रा के दर्शन करता है पूरा वर्ष उसके लिए शुब होता है और ऐसा माना जाता है कि आज स्वरग लोग से एक हजार से ज्यादा देवी दिवता यहां भगवान रगुनाथ जी के दर्शनों के लिए मौजूद रहते हैं और ये रथ यात्रा भगवान रगुनाथ जी के अस्थाई शिविर तक जाएगी जहां पर भगवान रगुनाथ जी विराजमान हो जाएंगे और अगले साथ दिनों तक लाखों लोगों के दर्शन के लिए सभी देवे दिवताओं के दर्शन के लिए वहाँ पर उपलब्द रहेंगे यह है भब्या यात्रा रत यात्रा इस समय रत में जहां भगवान श्री रगुनाथ जी आरूर है उसी के साथ साथ कुल्लू के असंख्या देवी देवता भगवान रगुनाथ जी की अगुवाई में धीरे धीरे इस यात्रा में आगे बढ़ रहे हैं और यह देम्मय नजारा यह वातावन और यह ठहरी हुई धीर यह रुका हुआ जन सहलाव यह देखिए कुल्लू की संस्कृती यह है भव्य संस्कृती के भव्य दर्शन और खुश नसीव है वो निगाहे जो ऐसे दर्शन कर रही है ऐसे पल आज हमारे जीवन में आकर समलित हुए है हम भगवान श्री लगुनाथ जी से सभी देवी देवताओं से परम पिता परमात्मा से ऐसी अरदास प्रार्थना करते हैं कि ये पल सभी के लिए सुख लेकर आए सभी के लिए जीवन मंगल मैं हो हमारे देश की एकता और अखंडता बनी रहे भारत वर्ष दिन दौगुनी रात चौगुनी तरक्षी करें और हमारी ये माननेताएं ये देव परमपराएं हमारी संस्कृती जो है वो इसी तरह से अक्षुन बनी रहे इस पावन वेला में यही मनों कामना है यही अरदास है यही प्रात्ना है और ऐसी ही प्रात्नाओं को लिए हमारे देश के बारन